नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। कहते हैं कि समय एक जैसा नहीं होता, बदलता जरूर है। खासकर राजनीति में कब कौन सत्ता पर काबिज हो जाए और कौन बेदखल हो जाए कहा नहीं जा सकता। लेकिन यहाँ भी जैसे को तैसा वाली कहानी दिखाई देती है। जब जो सत्ता में रहता है उसका खूब फायदा उठाता है, लेकिन सत्ता से बेदखल होने के बाद रोना शुरू हो जाता है। Andhra Pradesh में नई सरकार के शपथ लेने के बाद तगड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और वाईएसआरसीपी के अध्यक्ष जगमोहन रेड्डी के अवैध निर्माण पर बुलडोजर गरजना शुरू कर दिया है। एक तरफ बड़े नेताओं की गिरफ्तारी हो रही है तो दूसरी तरफ बुलडोजर एक्शन से बवाल मचा हुआ है। राज्य में जमकर बयानबाजी देखने को मिल रही है। जगमोहन रेड्डी की वाईएसआर पार्टी पर तगड़े एक्शन के बाद से तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। Andhra Pradesh में बुलडोजर एक्शन से बवाल क्यों? वाईएसआरसीपी के क्यों तोड़े जा रहे दफ्तर? क्यों मिला 26 दफ्तर को तोड़ने का नोटिस? मुश्किल में कैसे फंसे जगमोहन रेड्डी? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और जगमोहन रेड्डी की टेंशन भी बढ़ा दी है। Andhra Pradesh की सत्ता से बाहर होने के बाद भी जगमोहन रेड्डी की party YSR Congress की मुश्किलें कम नहीं हो रही। एक तरफ पार्टी के बड़े नेताओं को पुलिस लगातार गिरफ्तार कर रही है तो दूसरी तरफ YSR Congress के कई दफ्तर सरकार के निशाने पर हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पार्टी के केंद्रीय कार्यालय पर बुलडोजर चलने के बाद 26 और पार्टी ऑफिस तोड़ने के लिए चिन्हित कर दिया गया है। इनमें से 18 ऑफिस तो ऐसे हैं जिसे राज्य की सरकार गलत करार दे चुकी है। राज्य सरकार के मुताबिक इन दफ्तरों का मूल्य करीब 2000 करोड़ रुपए है। साल 2011 में कांग्रेस से अलग होकर जगमोहन रेड्डी ने खुद की वाईएसआर पार्टी बनाई थी। 2019 से 2024 तक यह पार्टी आंध्र की सत्ता में थी। हालांकि 2024 के चुनाव में पार्टी को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा था। वर्तमान में पार्टी के पास राज्य विधानसभा में सिर्फ 11 ही विधायक हैं और उसके पास मुख्य विपक्षी पार्टी का दर्जा भी नहीं है। बता दें कि 22 जून को गुंटूर जिले के ताड़ेपल्ली में YSR Congress के निर्माणाधीन केंद्रीय कार्यालय को नगर निगम की टीम ने तोड़ दिया। निगम का कहना था कि YSR Congress सिंचाई विभाग की जमीन पर बिना आदेश के पार्टी दफ्तर बना रही थी, इसलिए इसे तोड़ दिया गया। गुंटूर नगर निगम का कहना था कि 2022 में स्थानीय प्रशासन ने इसको लेकर YSR Congress को पत्र भी लिखा था, लेकिन राजनीतिक दबाव की वजह से इसे पार्टी ने संज्ञान नहीं लिया। वहीं आंध्र सरकार के रडार पर YSR Congress के 26 दफ्तर और भी हैं, जिसे तोड़ने का नोटिस दिया गया है। इन सभी नोटिस में पार्टी को एक हफ्ते का वक्त दिया गया है।
इस एक हफ्ते में पार्टी अगर जवाब नहीं देती है तो यहाँ भी बुलडोजर चलने की संभावनाएं हैं। पार्टी के जिन दफ्तरों पर सबसे ज्यादा खतरा मंडरा रहा है उनमें एएसआर और चित्तूर जिला का दफ्तर प्रमुख रूप से शामिल है। Andhra Pradesh के मंत्री नारा लोकेश के मुताबिक पिछले पांच साल में YSR Congress ने 18 ऐसे इमारतों का निर्माण कराया जो अवैध था। इन सभी की कीमत करीब 2000 करोड़ रुपए है। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक विशाखापत्तनम, पश्चिम गोदावरी, एलुरु और एनटीआर जिले में पार्टी ने जो दफ्तर बनवाए हैं वो सरकारी जमीन पर है और उसका अलॉटमेंट गलत तरीके से किया गया है। वाईएसआर इस मामले में हाईकोर्ट गई, जहां कोर्ट ने त्वरित राहत देते हुए सरकार से कहा कि उन्हें निर्माणों को तोड़ा जाए जिससे सरकार और आम लोगों को सीधा नुकसान हो रहा हो। वहीं इस मामले में जगमोहन रेड्डी का कहना है कि यह चंद्रबाबू नायडू की तानाशाही है। एक तरफ हमारे नेताओं को गिरफ्तार कर रहे हैं और दूसरी तरफ ऑफिस गिरा रहे हैं। देश में ऐसा कोई भी उदाहरण आपको नहीं मिलेगा। हालांकि नायडू को याद रखना चाहिए कि हमेशा किसी की सरकार नहीं रहती। वहीं YSR Congress के ऑफिस ध्वस्त करने के मुद्दे पर आंध्र की सरकार भी मुखर है। सरकार में शामिल टीडीपी का कहना है कि जगन ने सत्ता का दुरुपयोग कर इन जमीनों पर निर्माण कराया है, इसलिए इसे तोड़ा जा रहा है। वहीं आंध्र में सरकार बदलने के बाद YSR Congress के कई बड़े नेता गिरफ्तार हो चुके हैं। इनमें पूर्व विधायक पी रामाकृष्णम और पूर्व विधायक जे सुधाकर का नाम प्रमुख रूप से शामिल है। पार्टी का कहना है कि ब्लॉक स्तर पर भी उनके नेताओं को पुलिस प्रताड़ित कर रही है और यह बदले की राजनीति के तहत ही किया जा रहा है। दरअसल Andhra Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी की पार्टी का निर्माणाधीन ऑफिस राज्य सरकार ने बुलडोजर से गिरा दिया। सुबह साढ़े पांच बजे ये कार्रवाई Andhra Pradesh राजधानी क्षेत्र विकास प्राधिकरण यानी कि सीआरडीए ने की। गौर करने वाली बात यह है कि इस कार्रवाई की जो टाइमिंग है उसकी खूब चर्चा हो रही है। दरअसल सितंबर 2023 में जब वाईएसआरसीपी की सरकार थी और जगमोहन रेड्डी सीएम थे, तब टीडीपी चीफ चंद्रबाबू नायडू को सुबह 6 बजे उनके घर से गिरफ्तार किया गया था। सीआईडी ने भ्रष्टाचार के आरोप में चंद्रबाबू को अरेस्ट कर लिया था। वाईएसआरसीपी का ऑफिस भी ठीक साढ़े पांच बजे तोड़ दिया गया। इससे पहले हैदराबाद महानगर निगम जीएचएमसी ने रेड्डी के लोटस पॉन्ड आवास से लगे फुटपाथ पर अवैध निर्माण को तोड़ दिया। इसका उपयोग सुरक्षाकर्मी कर रहे थे। इसके अलावा वाईएसआरसीपी के विशाखापट्टनम ऑफिस के अवैध निर्माण को लेकर एक नोटिस मिला। रेड्डी के Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के महज 10 दिन बाद ही ये कार्रवाई की गई। राज्य सरकार की एजेंसियों की इस कार्रवाई पर वाईएसआरसीपी प्रमुख जगन मोहन रेड्डी ने कहा कि Andhra Pradesh के नए मुख्यमंत्री और टीडीपी सुप्रीमो चंद्रबाबू नायडू बदले की राजनीति कर रहे हैं। वे एक तानाशाह की तरह व्यवहार कर रहे हैं। राज्य सरकार की कार्रवाई पर वाईएसआरसीपी ने कहा कि ऑफिस तोड़े जाने से पहले उसमें स्लैब डालने की तैयारी हो रही थी। तेलंगाना हाईकोर्ट ने किसी भी तरह की तोड़फोड़ की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। पार्टी की लीगल टीम ने सीआरडीए कमिश्नर को इस आदेश से अवगत करा दिया था। सीआरडीए ने इस आदेश की अवहेलना की है। सरकार बनाने के बाद तेलुगु देशम पार्टी यानी कि टीडीपी ने पूर्व सीएम और वाईएसआरसीपी की प्रेसिडेंट जगनमोहन रेड्डी पर सार्वजनिक धन के गलत उपयोग का आरोप लगाया है। टीडीपी का कहना है कि जगन ने विशाखापट्टनम में समुद्र के किनारे ऋषिकोंडा पहाड़ी पर अपने लिए लग्जरी सी फिशिंग रिसोर्ट बनवाया है। इसमें जनता का 500 करोड़ रुपए खर्च हुआ है। टीडीपी विधायक जी श्रीनिवास राव ने एनडीए डेलीगेशन और पत्रकारों के साथ रिसोर्ट का दौरा भी किया। इसके बाद पार्टी ने 16 जून को एक्स पर पोस्ट शेयर करके दावा किया कि इस रिसोर्ट के इंटीरियर डिजाइन में 33 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। आरोप है कि रिसोर्ट में 15 लाख रुपए की कीमत वाले 200 झूमर भी लगाए गए हैं। महंगी कलरफुल लाइट्स लगाई गई हैं। बाथरूम से लेकर पूरे रिसोर्ट में सेंट्रल एयर कंडीशनिंग सिस्टम है। हालांकि वाईएसआरसीपी ने आरोपों को खारिज करते हुए कहा था कि यह बिल्डिंग सरकार की है। इस रिसोर्ट को टूरिज्म प्रोजेक्टर के तौर पर Andhra Pradesh पर्यटन विकास निगम ने बनाया है। इसके लिए केंद्र सरकार ने मई 2021 में कोस्टल रेगुलेटरी जोन की मंजूरी ली थी। सितंबर 2023 में चंद्रबाबू नायडू को स्किल डेवलपमेंट स्कैम में नंदयाल शहर से गिरफ्तार किया गया। उस वक्त सुबह के 6 बजे थे। आपराधिक जांच विभाग सीआईडी ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। मामला लगभग 371 करोड़ रुपए के घोटाले से जुड़ा था। सीआईडी अधिकारी और नंदयाल जिला police Kurnool range DIG Raghurami Reddy की अगुवाई में तड़के 3 बजे उस कैंप साइट पर पहुंचे थे जहां नायडू ठहरे हुए थे। सीबीआई ने 9 दिसंबर 2021 को स्किल डेवलपमेंट घोटाला मामले में एफआईआर दर्ज की थी। इसमें 25 लोगों को आरोपी भी बनाया गया था। हालांकि इस एफआईआर में यानी कि तब की अगर बात करें तो नायडू का नाम उसमें शामिल नहीं था। इस साल मार्च में सीआईडी ने स्किल डेवलपमेंट घोटाले की जांच शुरू की। सीआईडी ने दावा किया था कि जांच में जो बातें सामने आई है उनके आधार पर चंद्रबाबू को गिरफ्तार किया गया। नायडू के खिलाफ Andhra Pradesh की जांच एजेंसियां 5 अलग-अलग मामलों में जांच कर रही हैं। स्किल डेवलपमेंट घोटाले में उन्हें 20 नवंबर 2023 को हाईकोर्ट ने रेगुलर बेल दी थी। इसके बाद Andhra Pradesh सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील करते हुए हाईकोर्ट के फैसले को रद्द करने की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट जुलाई 2024 में इसकी सुनवाई करेगा। वहीं Andhra Pradesh में भी एनडीए की सरकार बन गई है। तेलुगु देशम पार्टी यानी कि टीडीपी सुप्रीमो चंद्रबाबू नायडू ने 12 जून को राज्य के 24वें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। चंद्रबाबू ने राज्य की चौथी बार कमान संभाली। इसके साथ ही उन्होंने आंध्र में सबसे ज्यादा बार मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। वहीं सत्ता में आने के बाद से अवैध कब्जों पर तगड़ा एक्शन जारी है और राज्य में ये कार्रवाई चर्चा का विषय बनी हुई है। साथ ही बुलडोजर की दहाड़ से अब पूर्व सीएम जगनमोहन रेड्डी के रातों की नींद भी हराम हो गई है। सुलगता सवाल में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।